हेलो फ्रेंड्स, जय श्री कृष्णा। I hope आप सभी अच्छे होंगे, सेफ होंगे, स्वस्थ होंगे, प्रोटेक्टेड होंगे और नाम जप आप ज़रूर से कर रहे होंगे फ्रेंड्स। तो चलिए देखते हैं आपके लिए आज क्या गाइडेंस है। आज Manas Reading के थ्रू आपके लिए आज क्या गाइडेंस है देखते हैं। आपको आज क्या ब्लेसिंग्स मिलने वाली हैं और क्या गाइडेंस है आपके लिए आज देखते हैं। Manas Reading के थ्रू देखते हैं कि तो व्यूअर्स देखिए यहाँ पे स्लिप आई है, दोहा आया है। सुनी समुझहि जन मुदित मन मज्जहि अति अनुराग, लही चारि फल अछत तनु साधु समाज प्रयाग। तो यहाँ पे देखिए आपको फिर से अगेन गाइडेंस ये दी जा रही है कि आप ऐसे लोगों की संगति करिए जो यहाँ पे आपको पॉजिटिव रखे, आपको अपने ईश्वर से जोड़े, आपको ईश्वर से कनेक्ट करे। ओके, ऐसे लोगों से यहाँ पे आपको अपने आसपास ऐसे लोग ही रखने हैं। और यहाँ पे अगर आपके आसपास ऐसे लोग हैं जो आपको भक्ति नहीं करने दे रहे हैं, ओके, तो यहाँ पे आप को उनसे बाउंड्रीज क्रिएट करने की ज़रूरत है। आप ईश्वर से प्रार्थना कीजिए कि कुछ आपके लिए इस आपको इस सिचुएशन से बाहर निकाले किसी भी तरीके से, है ना। आप जिनको भी अपना इष्ट मानते हैं उनसे आप प्रार्थना कीजिए कि आपको इस इस सिचुएशन से बाहर निकालें और आप भक्ति करना चाहते हैं तो आपको गाइडेंस दे। इस तरीके से आप ईश्वर से प्रार्थना कीजिए। और उसके साथ में यहाँ पे आप कम से कम वीडियोस तो देख ही सकते हैं ना। आप ऐसे आप अननेसेसरी के कंटेंट देखने की बजाय आप यूट्यूब में या जिस भी सोशल मीडिया से आप कनेक्टेड हैं वहाँ पर आप ऐसे कंटेंट देखिए जो आपको मोटिवेट करे, जो आपको ईश्वर से जोड़े, है ना। आपको अननेसेसरी के कंटेंट देख करके अपनी एनर्जी को वेस्ट नहीं करना है, क्योंकि यहाँ सारा खेल जो है, यहाँ सारा गेम जो है वो आपका एनर्जी का है। अगर आप अपनी एनर्जी को सेव करते हैं, आप जो भी नाम जप कर रहे हैं, भक्ति कर रहे हैं, और लेकिन आप उसके साथ साथ में आप सिर्फ अपनी एनर्जी को है वो बाकी अननेसेसरी के कंटेंट्स को देखकर ही आप वेस्ट कर रहे हैं तो आपका नाम जप भी काम नहीं करेगा। ओके, तो यहाँ पे आपको अपनी एनर्जीज को सेव करना है व्यूअर्स। और नेक्स्ट स्लिप देखते हैं। ओके, तो ये नेक्स्ट स्लिप आई है। मुदित अवधमति सकल सुत बधुन समेत निहारी, जनु पाए महिपाल मनी क्रियन सहित फलचारी।
तो देखिए अगेन यहाँ पे बहुत प्यारी ब्लेसिंग्स आपको मिल रही है व्यूअर्स। ओके, यहाँ पे जिस तरीके से दशरथ जी जो हैं अपने सभी अपने सभी पुत्र और पुत्र वधुओं को देख करके खुश हो रहे हैं, उत्साह में हैं और आनंदित हो रहे हैं, सेलिब्रेशन हो रहा है। ओके, तो वही सेलिब्रेशन यहाँ पे आपकी लाइफ में भी आने वाला है। आप जिस भी एरिया में बहुत एफर्ट्स डाल रहे हैं, बहुत मेहनत कर रहे हैं, है ना, कहीं पे भी हो सकता है व्यूअर्स, आप अपनी प्रोफेशनल लाइफ में, स्पिरिचुअल लाइफ में या अपनी मैरिज लाइफ में भी अगर आपके बहुत सारे अप्स एंड डाउन्स चल रहे थे या आप किसी पर्सन को माइंड में रख कर के ये रीडिंग देख रहे हैं, तो यहाँ पे वो जो ऑब्स्टिकल्स क्रिएट हो रहे थे ना, वो ऑब्स्टिकल्स यहाँ पे ख़त्म हो रहे हैं और साथ में यहाँ पे आप यूनाइट हो रहे हैं, यूनाइट अपने पर्सन से हो रहे हैं। ओके, और उसके साथ में आपकी प्रोफेशनल लाइफ में भी अगर कुछ ऐसे ऑब्स्टिकल्स चल रहे थे या आप आप इस एनर्जी में थे कि आप आपके साथ आपके साथ जो है वो आपके आसपास के लोग जो है आपको कोऑपरेट नहीं कर रहे थे। ओके, यहाँ पे अब आप ऐसे सोल्स से कनेक्ट होंगे या आपकी टीम में ऐसे लोग आएंगे या आपकी जो भी वर्क एरिया है वहाँ पे आपको ऐसे ऐसे लोग आएंगे हेल्प करने के लिए। यूनिवर्स, ईश्वर ऐसे लोगों को आपके साथ भेज रहे हैं जो आपको मदद करे, जो आपको आगे बढ़ने में आपको मदद करे, है ना। और जब इस तरीके का आपको सपोर्ट मिलेगा तो डेफिनेटली यहाँ पे आप ग्रो करेंगे और एक सेलिब्रेशन यहाँ पे आपके भी जीवन में आएगा। ओके, आप जिस भी पर्पस से इस वीडियो में आए हैं तो डेफिनेटली एक सेलिब्रेशन, एक बहुत पॉजिटिव, एक मेजर चेंज यहाँ पे आपकी लाइफ में आने वाला है। आप अगर कुछ ऐसा कर रहे हैं, कुछ स्पिरिचुअल प्रैक्टिसेस आप कर रहे हैं, तो वो भी स्पिरिचुअल प्रैक्टिसेस मुझे यहाँ पे सक्सेसफुल होते हुए दिख रही है। अगर आप अपने चक्रास पर काम कर रहे हैं तो चक्रास भी यहाँ पे आपके काफ़ी बैलेंस हो रहे हैं या बहुत जल्दी आ, हो पाएंगे। आप कुछ ना कुछ ऐसे स्पिरिचुअल प्रैक्टिसेस कर रहे हैं जो आपको यहाँ पे आपके एम तक लेकर जा रहा है। ओके, आपका एम क्या है व्यूअर्स वो आपको अच्छे से पता है। जो भी आपका गोल है, जो भी आपका पर्पस है, वहाँ तक आपको लेकर जा रहा है। और नेक्स्ट स्लिप आई है, बीते संवत सहत सहस सतासी तजी समाधि सब अव, शंभु अविनाशी। वाओ, देखिए कितनी प्यारी ब्लेसिंग आई है अगेन यहाँ पे। व्यूअर्स, अगर आप किसी पर्सन को माइंड में रख कर के ये रीडिंग देख रहे हैं और स्पेशली अगर आप ट्विन फ्लेम जर्नी में हैं, ओके, तो यहाँ पे आपके पर्सन की अवेकनिंग जो है वो यहाँ पे ख़त्म हो रही है। आपके पर्सन की अवेकनिंग, अगर आप मिड ऑफ द जर्नी में हैं तो यहाँ पे आपके पर्सन की अवेकनिंग स्टार्ट हो रही है, क्योंकि यहाँ पे आप देख रहे हैं तजी सम, समाधि शंभु अविनाशी। तो जब शिव जी ने समाधि तोड़ी थी, जब पार्वती जी की तपस्या सफल हुई थी आप जानते होंगे पार्वती माँ ने शिव जी को पाने के लिए कितनी कठिन तपस्या की थी और वो कठिन तपस्या जब सफल हुई थी तब शिव जी ने समाधि तोड़ी थी पार्वती माँ के लिए। तो वही एनर्जी है यहाँ पे। आप अगर डिवाइन फेमिनाइन एनर्जी में हैं और आप अभी तक आपने बहुत मेहनत की है, आपने जो पेन सहा है, जो आपने सेक्रीफाइस किया है अभी तक, और उन सेक्रीफाइस को, उन पेन्स को करते हुए जब आप अपने ऊपर काम कर रहे हैं तो यहाँ पे आपके पर्सन की जो है वो अवेकनिंग स्टार्ट हो रही है या आपकी, आपके पर्सन की अवेकनिंग स्टार्ट हो रही है या ख़त्म हो रही है। ओके, आप जिस भी एनर्जी में है, जिस भी फेज़ में है अपनी लाइफ के, अपनी जर्नी के, वहाँ पे आपके पर्सन यहाँ पे देखिए बहुत पॉजिटिव चेंज है ये आपके पर्सन की एनर्जीज में, क्योंकि तजी समाधि शंभु अविनाशी, यहाँ पे आपके पर्सन अवेकन हो रहे हैं और कम्प्लीटली ट्रांसफॉर्म होकर के आपकी तरफ आ रहे हैं। और जब शिव जी ने समाधि त्यागी थी तब आप जानते हैं पार्वती माँ और शिव जी का यूनियन हुआ था, यूनाइट हुए थे यहाँ पे, और शिव जी ने पार्वती माँ को एक्सेप्ट किया था अपने अर्धांगिनी के रूप में। ओके, तो वही एनर्जी यहाँ पे है। आपके भी पर्सन यहाँ पे आपसे रिकन्सिलेशन करेंगे, रिकन्सिलेशन चाहते हैं वो, और अब आपके पर्सन यहाँ पे इस कनेक्शन को भी बहुत अच्छे से पहचान रहे हैं। अगर आप यहाँ पे कंप्लीशन के फेज़ में हैं, आप कंप्लीशन की एनर्जी में है यहाँ पे आपके, सॉरी, आप कंप्लीशन के फेज़ में है अपनी जर्नी के, तो यहाँ पे आपके पर्सन यहाँ पे कम्प्लीटली अवेकन हो चुके हैं। ओके, उनकी अवेकनिंग कंप्लीट हो चुकी है और इस कनेक्शन को पूरी तरह से के पूरी तरीके से एक्सेप्ट भी कर चुके हैं। यहाँ पे आपको थ्री डी में नहीं दिखा रहे हैं, लेकिन क्योंकि उनकी अभी कुछ हीलिंग ऐसी बाकी है, कुछ ऐसे कर्मास रिलीज़ होने बाकी हैं। हो सकता है वो किसी थर्ड पार्टी में हो, किसी कार्मिक पर्सन के साथ हो, तो उनके कर्मास अभी यहाँ पे रिलीज़ हो रहे हैं। ओके, कार अगर वो किसी पर, और अनदर पर्सन के साथ में है, किसी कार्मिक एनर्जी के साथ में है, तो आप ये मत सोचिए कि वो पर, आपके पर्सन आपको भूल चुके हैं, आपके काउंटर पार्ट आपको भूल चुके हैं, क्योंकि ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। काउंटर पार्ट अगर, अगर आप यहाँ पे ट्विन फ्लेम जर्नी में हैं तो वो आप ही का आधा अंश है, आप ही वहाँ पे भी आप ही हैं। ओके, आप ही का मिरर सोल है वो, तो यहाँ पे आप वो आपको भूल जाएं ऐसा हो ही नहीं सकता है। ओके, और मैंने अभी ट्रिपल फाइव देखा है तो नई नई शुरुआत ज़रूर होगी व्यूअर्स। ओके, तो I hope आप समझ गए होंगे इस इस स्लिप की क्या एनर्जी है। यूनियन की एनर्जी है, रिकन्सिलेशन की एनर्जी है। आपके पर्सन यहाँ पे एक मेजर ट्रांसफॉर्मेशन चल रहा है उनकी एनर्जीज में और कम्प्लीटली ट्रांसफॉर्म होकर के आपकी तरफ बढ़ रहे हैं। नेक्स्ट देखते हैं व्यूअर्स यहाँ पे नेक्स्ट क्या एनर्जी है। जब ते प्रभु पद पदुम निहारे, मिले दूसरे दुख दोष हमारे। बचन सुनत पुरजन अनुरागे, तिनके भाग सराहन लागे।
यहाँ पे व्यूअर्स आपने जब से प्रभु के चरण पकड़े हैं, ओके, जो भी व्यूअर्स यहाँ पे भक्ति कर रहे हैं, डिवाइन से कनेक्शन बहुत अच्छे से बना पा रहे हैं, ओके। और जब डिवाइन से कनेक्शन बनता है ना, तो आप यहाँ पे अपने इंट्यूशन को बहुत अच्छे से फॉलो कर पाते हैं, ओके। अगर आप नहीं कर पा रहे हैं तो बहुत जल्दी कर पाएंगे। आप ऐसी एनर्जी में आ जाएंगे कि आप डिवाइन से कनेक्ट हो जाएंगे और डिवाइन से आपका यूनियन होगा, और जब डिवाइन से यूनियन होगा तो आपका इंट्यूशन भी बहुत अच्छे से काम करेगा। आप अपने इंट्यूशन को सुन पाएंगे, आप अपनी अंतरात्मा की आवाज़ को सुन पाएंगे, आप अपने हर सवाल का जवाब आपको अपने अंदर ही मिलेगा, ओके। आपके अंदर बैठे ईश्वर ही जवाब तो हर वक्त देते हैं, लेकिन हमारा जो ये लॉजिकल माइंड है वो हमें मानने नहीं देता है, ओके। जवाब तो आपको हर समय आपके ईश्वर देते ही हैं, लेकिन हमारा लॉजिकल माइंड जो होता है ना, वो हमें कंफ्यूज करता रहता है चीज़ों में। तो अब आप ऐसी एनर्जी से बाहर निकल रहे हैं, क्योंकि यहाँ पे आप नाम जप कर रहे हैं ज़्यादा से ज़्यादा। जो भी व्यूअर्स यहाँ पे नाम जप कर रहे हैं तो वो इस एनर्जी में या तो आ चुके हैं या बहुत जल्दी आ पाएंगे ऐसी एनर्जी में, ओके। और जब आप ऐसी एनर्जी में आ जाएंगे तो यहाँ पे आपका भाग्य उदय होना तो निश्चित है। आपकी लाइफ में हर एरिया में ग्रोथ होगी, ओके। आप ऐसी एनर्जी में जब आएंगे तो यहाँ पे आपके हर हे हर ना सिर्फ आपकी लव लाइफ में, यहाँ पे आपकी प्रोफेशनल लाइफ में, आपकी अबंडेंस में, हर तरह से यहाँ पे आपके जीवन में ग्रोथ आने वाली है, ओके। और जब ग्रोथ आएगी तो डेफिनेटली सेलिब्रेशन तो होना ही होना है। तो ये एनर्जी में यहाँ पे आप आने वाले हैं। नेक्स्ट स्लिप देखते हैं व्यूअर्स। और आ, कुछ व्यूअर्स ने कमेंट्स में पूछा था कि क्या वो मंथली प्रॉब्लम या पीरियड्स के टाइम पर नाम जप कर सकते हैं, तो आपको आप बिल्कुल कर सकते हैं, ओके। नाम जप करने के लिए मन की शुद्धि होना ज़रूरी ज़रूरी है। आप कितना भी अपने आप को शुद्ध कर लें बाहरी तरीके से, लेकिन आप जब तक आपका मन शुद्ध नहीं है, आप कितना भी नाम जप कर लें तो वो नहीं प्रभाव, उसका प्रभाव नहीं होगा, ओके। तो आप सिर्फ अपने मन की प्योरिटी पर ध्यान दें, अपनी इनर प्योरिटी पर ध्यान दें, अपने फिज़िकल प्योरिटी पर उसका कोई असर नहीं होता है। आप किसी भी परिस्थिति में, किसी भी क्षण, कहीं पर भी आप नाम जप कर सकते हैं, ओके। उसके लिए कोई पाबंदी नहीं है, कोई कुछ भी आपके लिए रेस्ट्रिक्शन नहीं है कि आप नहीं कर सकते हैं। आप अपने ईश्वर का नाम तो जप कर सकते हैं ना। आप ईश्वर को जिस भी रूप में मानते हैं, आप माता पिता का नाम, आप ऐसा थोड़ी होता है कि आप अपने माता पिता का नाम जब आप अशुद्ध होते हैं तब आप नहीं लेते हैं, तो ऐसा तो नहीं करते हैं ना। तो आप ईश्वर भी आपके माता पिता ही हैं, यूनिवर्स हैं, सृष्टि के रचयिता हैं, उन्होंने ही सब बनाया है, तो आप उनका नाम किसी भी परिस्थिति में ले सकते हैं, ओके। कोई बंदिश नहीं है उसमें, कोई रेस्ट्रिक्शन नहीं है।
आई होप आपका सवाल का जवाब आपको मिल गया हो, या फिर भी अगर आपको कोई कंफ्यूजन हो तो आप कमेंट में आके पूछ सकते हैं। ओके, नेक्स्ट स्लिप आई है। बार बार मांगौ जो कर जोरे, मनु परिहरि चरण जनि भोरे। सुने पर बचन प्रेम जनु पोषे, पूरण काम राम परितोषे। ओके, तो देखिए यहाँ पे कुछ व्यूअर्स ऐसे हैं जो है ना बहुत दिल से चाहते हैं कि ईश्वर से जुड़ जाएं, वो भक्ति करना चाहते हैं और भक्ति में उनका इतना ज़्यादा मन लग रहा है कि वो अब पूरी तरीके से डिवाइन से कनेक्ट होना चाहते हैं। अब उन, उनकी जो है ना आप कुछ व्यूअर्स ऐसे हैं जिनकी प्रायोरिटी जो है वो सिर्फ और सिर्फ डिवाइन बन गए हैं। ओके, और आप अपनी प्रायोरिटी में जब डिवाइन को रखते हैं तो यहाँ पे आपकी सभी विशेष फुलफिल होना, सभी इच्छाएं पूरी होना निश्चित होता है। ओके, और कुछ व्यूअर्स ऐसे हैं जो अभी तक नहीं कर पा रहे थे और आप ईश्वर से प्रार्थना कर रहे थे कि हे ईश्वर मुझे अपने आप से जोड़ लीजिए, मुझे अपनी भक्ति दे दीजिए, मुझे अपनी भक्ति का आशीर्वाद दे दीजिए, मैं आपका नाम जप कर सकूं, आपसे जुड़ सकूं, ऐसा आशीर्वाद दे दीजिए। तो जो भी व्यूअर्स ऐसा, ऐसी प्रार्थना कर रहे थे ईश्वर से, और मैंने अभी इलेवन इलेवन देखा है, तो डेफिनेटली ये कन, ये आप कुछ व्यूअर्स ऐसे हैं जो ईश्वर से सच्चे दिल से जुड़ना चाहते हैं, तो यहाँ पे ईश्वर आपको स्वयं ये ब्लेसिंग्स दे रहे हैं, आपको आशीर्वाद दे रहे हैं कि आप नाम जप जो कर रहे हैं ना वो व्यर्थ नहीं जाएगा। ओके, आप करते रहिए, आप बिल्कुल सही पाथ पर हैं और उस पर अब आप जब चल चुके हैं ना तो उस पर आपको डाउट नहीं करना है अभी आपको, और बार-बार मन को भटकने भी नहीं देना है कि मैं ये करूं, मैं वो करूं, इनका नाम जप करूं, ये भी प्रैक्टिस कर लूं, वो भी प्रैक्टिस कर लूं। आप दस प्रैक्टिसों में ना उलझें, एक पाथ पकड़ चुके हैं उस पाथ को आप पूरे डेडिकेशन के साथ फॉलो करते रहिए। ओके, आपको कुछ नहीं करना है। अगर आप ट्विन फ्लेम जर्नी में भी है ना व्यूअर्स, तो यहाँ पे ये जर्नी आपको कुछ, ये जर्नी एक बहुत ही सिंपल सी जर्नी है। अगर इसको आप बहुत सिंपल तरीके से समझो, ये जर्नी सिर्फ और सिर्फ ईश्वर से जुड़ने की है, सोल्स, एक सोल को ईश्वर से कनेक्ट होने की है। ओके, और यहाँ पे आपको ट्विन फ्लेम्स इसलिए बनाया गया है ताकि आप अपने कर्माज रिलीज़ कर सकें जो आपके पास्ट लाइफ के कर्माज हैं, और उन कर्माज को रिलीज़ करके मोक्ष को प्राप्त कर सकें। ओके, यही पर्पस है आपको इस जर्नी में आने का या ईश्वर को लाने का। और उसके साथ में यूनिवर्स के कुछ बिग प्लान्स होते हैं, बुक बड़े गोल्स होते हैं, कुछ स्पिरिचुअल गोल्स होते हैं जो वो आपके थ्रू पूरे करवाना चाहते हैं। और इसी पर्पस से यहाँ पे आपको एक चूजन वन बनाया गया है, आपको लाइट वर्कर्स एम्पैथ्स बनाया गया है। ओके, तो यहाँ पे आप आने वाले समय में आप कुछ ना कुछ ऐसा सोल पर्पस भी करेंगे जो यूनिवर्स का एक प्लान होगा। ओके, तो यहाँ पे आपको अपने ऊपर फोकस रखना है।
अपनी एनर्जीज़ पर काम करते रहना है। अपनी एनर्जीज़ पे आप जितना बैलेंस रखेंगे उतना ही आप इसमें डिवाइन से कनेक्ट कनेक्टेड रहेंगे और इसमें डिवाइन से कनेक्टेड रहना बहुत ज़रूरी है। ओके, अगर आप जर्नी में नहीं भी हैं और आप स्पिरिचुअल पाथ पर हैं तो आप डिवाइन से तभी कनेक्ट हो पाएंगे जब आप उनका नाम जप कंटिन्यूसली करते रहेंगे। ओके, ये कोई एक एक दो दिन का काम नहीं है व्यूअर्स, है ना। आपको कंटिन्यूसली नाम जप करते रहना है। आप ऐसा नहीं करना है कि आपने दस दिन किया, ट्वेंटी वन डेज़ किया, ये कोई रिचुअल नहीं है, है ना। नाम जप करने का काम कोई रिचुअल नहीं है कि ट्वेंटी वन डेज़ किया, फोर्टी वन डेज़ किया और हो गया, ऐसा नहीं होता है इसमें। ये आपको कंटिन्यूसली करना होता है। नाम जप तो आप अपने ईश्वर से जितना ज़्यादा प्रेम करेंगे उतना ही आपका मन खुद करेगा अब उनका नाम जप करने का, है ना। तो यही आपको करना है और यही ट्विन फ्लेम जर्नी में भी है। आपको अपने ईश्वर से जुड़ना है, ईश्वर से कनेक्ट रहना है। आपका काउंटर पार्ट तो आप ही का है, वो कहीं नहीं जाने वाला है, आप ही की सोल है ना। तो आप यूनियन, आपको ये जर्नी यूनियन के लिए ही दी है। यूनियन होगा तभी आप यहाँ पे डिवाइन का पर्पस भी पूरा कर पाएंगे, जो एक मेजर पर्पस डिवाइन का है। ओके, तो यूनियन तो होना ही होना है, उसके लिए आपको डेस्परेट नहीं होना है। ओके, तो व्यूअर्स ये थी आज आपके लिए Manas Reading के थ्रू आपके लिए ईश्वर की बहुत इम्पॉर्टेंट गाइडेंस और ब्लेसिंग्स तो हैं ही आपके लिए यूनियन की, ऑलवेज डिवाइन आपके साथ हैं हमेशा। तो फ्रेंड्स I hope आपको अच्छी लगी हो ये Manas Reading। और अगर किसी के मन में सवाल इस वक्त आ रहा है कि Manas Reading किससे की जाती है, तो डेफिनेटली किसी के मन में तो आ रहा है, क्योंकि मैंने अभी ट्रिपल फोर देखा है। तो ये व्यूअर्स Manas Reading जो है वो रामायण की, रामायण जी की जो चौपाई होती हैं उसमें से ली गई हैं। ओके, उसमें से डिवाइन से कनेक्ट होकर के यहाँ पे डिवाइन खुद ही कनेक्ट होकर के क्या डिवाइन ईश्वर खुद ही यहाँ पे आपको ये गाइडेंस इन स्लिप्स के थ्रू देते हैं। ओके, मैं कुछ नहीं करती हूँ, मुझे नहीं पता है कैसे करना होता है, मुझे नहीं आता भी नहीं है। मैं सिर्फ यूनिवर्स से कहती हूँ, डिवाइन से कहती हूँ, अपनी माँ से कहती हूँ, वही इस रीडिंग को करते हैं और आपको जो गाइडेंस चाहिए होती है वो गाइडेंस आपको दी जाती है। ओके, तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट रीडिंग में। वीडियो बहुत लंबा हो रहा है और तो मिलते हैं नेक्स्ट रीडिंग में। अपना ध्यान रखिए। जय श्री कृष्णा, राधे राधे, जय माँ काली, गॉड ब्लेस you.